जय कृष्ण गोविंद हरे मुरारी, हे नाथ नारायण वासुदेवा, राधे कृष्णा राधे कृष्ण राधे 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 कृष्ण। ओम नमो नारायण, ओम नमो भगवते वासुदेवाय। जय श्री कृष्ण, राधे राधे, जय माता दी, हर हर महादेव, जय भोलेनाथ। देखिए, हम अपने जो जीवन में बहुत सारी घटनाओं को अपने सामने घटित होते देखते हैं। उनमें से कई घटनाएँ ऐसी होती हैं जो हम वीडियो के माध्यम से देखते हैं, या फिर हम किसी सिनेमा हॉल में कोई मूवी देख रहे होते हैं तब देखते हैं, या फिर आजकल लोग वेब सीरीज़ देखते हैं तो आप वेब सीरीज़ में देख रहे होते हैं। कोई बहुत दुख का पल होता है या फिर कोई बहुत, कोई विलन किसी एक ऐसे व्यक्ति को सता रहा होता है जो बहुत ज़्यादा गरीब होता है, जो मजबूर होता है, जो लाचार होता है, और हम हम लोग ये सीन देखते हैं और हमारे मन में भी कहीं ना कहीं एक दुख प्रकट होता है, हम भावुक हो जाते हैं और उस भावुकता के पल में हमें अंदर ही अंदर बहुत गुस्सा भी आता है कि क्यों इसके साथ में ऐसा हो रहा है। और कहीं ना कहीं हम एक ऐसा जजमेंट भी अपने मन में पैदा करने लगते हैं कि इसके साथ में ऐसा होना चाहिए था, या फिर इसके साथ में ऐसा होना चाहिए था, इसने इसके साथ में ये गलत किया, ये इसके साथ में सही हो सकता था। बहुत सारी बातें आपके मन में पैदा होना शुरू हो जाती हैं ऐसे पल जब आपके सामने घटित होते हैं। आपके सामने ये सारी चीज़ें एक वीडियो के माध्यम से भी घटित हो सकती हैं, या फिर जैसे कि मैंने बताया कोई मूवी आप देख रहे हैं तो भी घटित हो सकती हैं। तो ये सब आपके सामने घटित होता है और आप अपने आप को एक बेहतर एक बेहतर जज बना पाते हो ऐसे मोमेंट पे। लेकिन जब ये चीज़ें आपके सामने रियल में घटित हो रही होती हैं, चाहे वो आपका कर्म क्षेत्र हो, कर्म क्षेत्र का अर्थ ये होता है जैसे आप कहीं जॉब करते हैं, वहाँ पे कोई व्यक्ति अगर लाचार दिखता है, परेशान दिखता है, दुख से भरा हुआ दिखता है, मजबूर दिखता है, तो हमारे अंदर वो दुख पैदा नहीं होता है जो दुख हम एक सीन को देख के पैदा कर रहे होते हैं। अब ये काम का भी प्रेशर हो सकता है। बहुत सारे व्यक्ति ऐसे हैं जो किसी सरकारी कर्मचारी के रूप में कार्य करते हैं या सिर्फ किसी सरकारी पद पे होते हैं। अगर उनके पास में कोई मजबूरी मजबूर व्यक्ति जाता है तो उसको भगा देते हैं या चिल्ला देते हैं या गुस्सा करते हैं उसके उसके ऊपर, उसकी मजबूरी का फ़ायदा उठाने की कोशिश करते हैं। कुछ व्यक्ति उसी में बेईमानी करके उनसे पैसे भी कमाने की कोशिश करते हैं। तो उनको देखकर हमारे मन में वो भावनाएँ पैदा नहीं होती हैं जो भावनाएँ एक मूवी को देखकर पैदा हो रही होती हैं, या फिर जो भावनाएँ हम एक वेब सीरीज़ में कोई दुखी व्यक्ति को देखते हैं तो पैदा हो रही होती हैं। तो हमारा एक नेचर दो भागों में बढ़ जाता है। एक तो तब जब हमको कुछ करना नहीं होता है, जब हमारा कोई कर्म नहीं होता है, तब हम बेहतर जज कर पा रहे होते हैं अपने आप को। लेकिन वही अगर हम जब कर्म क्षेत्र में पहुँच जाते हैं तो हमारा जजमेंट बहुत ज़्यादा गलत हो जाता है। हम लोगों के प्रति वो भाव नहीं रख पाते हैं या लोगों के प्रति वो सोच नहीं रख पाते हैं जो सोच हमें रखनी चाहिए, खासकर ऐसे व्यक्तियों के लिए जो भक्ति मार्ग से जुड़े हुए हैं, जो साधना मार्ग से जुड़े हुए हैं, जो भगवान को प्राप्त करना चाहते हैं, जो नाम जप करते हैं या फिर जो साधनाएँ करते हैं। एक बात आप निश्चित गांठ बांध के रख लीजिए कि अगर आप अपने कर्म क्षेत्र में आप अपने कर्म के प्रभाव से किसी व्यक्ति के दुख दर्द को दूर नहीं कर सकते हैं, किसी की परेशानी दूर नहीं कर सकते हैं, तो निश्चित मान लीजिए कि आपके जीवन में आपका आध्यात्मिक मार्ग भी अधूरा जैसा है। आध्यात्मिक मार्ग में आप आगे बढ़ना चाहेंगे लेकिन बढ़ नहीं पाएंगे। आप बहुत जप करेंगे लेकिन आपका tapobal नहीं बढ़ेगा, क्योंकि ये सारी चीज़ें भी काउंट होती हैं। एक अच्छा कर्म भी काउंट होता है, गिना जाता है जब आप जाप करते हैं। जब केवल जाप कर लेना, आप पूरे दिन आप गालियाँ देते रहे, पूरे दिन दूसरों को कोसते रहे, पूरे दिन दूसरों के काम बिगाड़ते रहे, तो ऐसा हो ही नहीं सकता कि आप सोचो कि हम एक घंटा जाप कर लेंगे और उस जाप के प्रभाव से सारी चीज़ों को आप बदल लोगे। हो ही नहीं सकता, क्योंकि गीता में भी लिखा हुआ है कि आप जो भी कर्म करते हैं उसका फल आपको मिलता ही मिलता है। कर्म घूम फिर के वापस भी आते हैं। अगर आपने दिन भर कोई गलत कर्म किया है, किसी को सताया है, परेशान किया है, किसी के साथ बेईमानी की है, तो ये सारी चीज़ें घूम फिर के आएंगी ही आएंगी। ऐसे में अगर आप सोचो कि मैं जाप कर लेता हूँ, जाप के माध्यम से आप सब कुछ प्राप्त कर लेंगे, तो आप प्राप्त भी कर लेंगे लेकिन आपका मन खुश नहीं रह पाएगा। आप जो एक प्लीजर चाहते हो अपने जीवन में, जो मन की शांति चाहते हो या आध्यात्मिक मार्ग पे बढ़ना चाहते हो, वो सारी चीज़ें होंगी ही नहीं आपके जीवन में। तो बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं जो आप पूरे दिन रहते रहते करते हैं, वो भी आपके जाप में जुड़ती जाती हैं। केवल एक घंटा बैठ जाना, आधे घंटे बैठ जाना, जाप कर लेना, ये सब कुछ नहीं होता है। आपके दिन दिन का जो नित्य कर्म होता है वो भी एक तरह से जाप में शामिल होता है, क्योंकि जब आप कोई साधना का संकल्प लेते हैं या फिर कोई जाप कर रहे होते हैं तो कहीं ना कहीं आपके मन में पूरे दिनचर्या की भी चीज़ें चल रही होती हैं, या पूरे दिन में आप कहीं ना कहीं ये सोच ज़रूर ज़रूर लेके आते हैं मन के अंदर कि आप साधना कर रहे हैं या आप जाप कर रहे हैं या आप इतना जाप करते हैं, उतना जाप करते हैं, सुबह इनका जाप कर रहे हैं, शाम को उनका जाप कर रहे हैं, ऐसी मन में भावनाएं आती हैं। अब कुछ व्यक्ति ऐसे भी होते हैं जो पूरे दिन जाप करते रहते हैं। पूरे दिन का अर्थ है कि वैसे तो घर में बैठ के साधना के रूप में जाप करते हैं, लेकिन पूरे दिन कहीं ना कहीं वो मानसिक तौर पर भगवान से जुड़े रहते हैं, भगवान का जाप करते रहते हैं। तो ऐसे में अगर आपके कर्म खराब होते हैं, ऐसे में अगर आप कोई व्यक्ति आपसे मदद मांगने आता है, आप उसकी मदद नहीं कर पाते हैं, आप उसका फ़ायदा उठाने की कोशिश करते हैं या आप गुस्सा करके उसे भगा देते हैं, तो कहीं ना कहीं आप अपने कर्मों को ख़राब कर रहे हैं। और यही ख़राब कर्म आपके जीवन में बहुत सारी प्रॉब्लम लेके आते हैं, समस्याएं लेके आते हैं। और वहीं अगर आप उनके प्रति अच्छा भाव रखते हुए अपने पूरे प्रयास से उनके किसी कार्य को बना देते हैं, तो ये आपके tapobal में जुड़ जाता है। सैकड़ों सैकड़ों गुना, हजारों गुना आपका tapobal बढ़ने लगता है एक छोटे से कर्म के कारण। लेकिन ऐसा नहीं है कि एक बार आपने किया और आपका tapobal सोचो बढ़ गया। आपको ऐसे कर्म करते रहना पड़ेगा। जब आपका मन अंदर से पवित्र होना शुरू हो जाए, क्योंकि जब आप ऐसे कर्म करेंगे तो निश्चित मान लीजिए कि आपका मन पवित्र हो रहा होगा, वो भी अंदर से। जब आपका मन अंदर से पवित्र हो रहा होगा, आप पूरी तरह से प्योर होना शुरू हो जाते हैं। और ऐसे में जब आप एक माला भी जाप कर लेते हैं तो वो हजारों माला के जाप का प्रभाव देना शुरू कर देता है। आप देखते होंगे कि जो साधु संत महात्मा जिन्होंने सिद्धियां पाई हुई हैं, उनके मन में बिल्कुल भी किसी के प्रति द्वेष नहीं होता है। जो लोग द्वेष रखते हैं वो या तो अच्छे साधक नहीं होते या फिर उनके पास कोई मंत्र सिद्ध नहीं होता है। तो द्वेष बहुत बुरी चीज़ है, वो आपके जाप को ख़राब कर देती है। जहां आप हज़ारों माला जाप करके एक माला का भी फल प्राप्त नहीं कर पाते हैं, वहीं अगर आप अपने मन को अच्छा रखते हैं, पवित्र रखते हैं, लोगों के बारे में अच्छा सोचते हैं, तो एक माला से भी आप हज़ारों मंत्रों के जाप का प्रभाव ले पाते हैं। आशा ये छोटी सी बात आपको समझ आई होगी। जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करिएगा, कमेंट में जो आप पूछना चाहते हैं पूछिएगा। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में नई जानकारी के साथ में। तब तक के लिए जय श्री कृष्णा, हर हर महादेव।